Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
ये जो हम जितना भी दीपावली के बाद में जो दिन आता है, क्योंकि दीपावली अमावस्या की होती है, उसके बाद पड़वा यानी प्रतिपदा है पहला दिन, और फिर आता है दूसरा दिन जिसको द्वितीया बोलते हैं। भारत में पिछले कुछ समय से इसको भैया दूज के नाम से, दूज माने दूसरा वो बोलते हैं, पर दूसरे का द्वितीया होता है, तो भैया दूज के नाम से इसको फेमस किया गया। और ऐसा बताया जाता है कि कोई पुरानी कथा है जिसमें किसी ने खाना खाया, किसी ने खाना खिलाया, उसके ऊपर है, पर वो प्रमाणिक कहानी कोई भी है नहीं। भारत के जितने भी फेस्टिवल आज के समय चलते हैं, अधिकतर पौराणिक बातें या पुरानी बातें करके बताए जाते हैं, पर उनका हिस्ट्री, उनका इतिहास कहीं दूर दूर तक भी है नहीं। और उसमें जो बातें मिलती हैं उन बातें को सत्यापित किसी ने किया नहीं और वो होती भी नहीं। ये जो फेस्टिवल कल का फेस्टिवल है, जो होना आज था पर वो कल किया, क्योंकि किसी को नहीं पता कि फेस्टिवल के मुहूर्त कौन निकालता है, कैसे निकालता है, क्या तरीका है। कोई इसके फेस्टिवल के तरीके को कहीं भी कोई जज नहीं कर सकता। ये सब किसी के हाथ में है या कुछ लोगों के हाथ में है, कुछ पता नहीं चलता। इसलिए कौन सा शुभ है कौन सा अशुभ है, ये भी बड़े कमाल की बात है, क्योंकि घड़ी घंटे पहले थे नहीं, सेकंड मिनट पहले थे नहीं, और आज सेकंड मिनट में बात होती है। तो पहले कैसे होती थी और अब कैसे होती है, ये भी बड़ी रहस्यमय बातें हैं। भैया दूज जो बताया जाता है उसमें कहते हैं कि भाई बहन के हाथ का बना हुआ खाना खाता है और बदले में उसको कुछ सोना चांदी गिफ्ट वगैरह देता है। और ये दीपावली के बाद आता है, एक दिन बाद, दो दिन बाद, तो इसलिए इसको उसमें जोड़ दिया गया। और वो उसको रक्षा वक्षा का प्रण देता है अपनी बहन को। भारत में बहन की रक्षा के लिए दो फेस्टिवल हैं, एक रक्षाबंधन के नाम से और एक भैया दूज के नाम से, जबकि ओरिजिनल कोई भी बहन की रक्षा के लिए बना नहीं। अगर बहन की रक्षा के लिए कोई फेस्टिवल होता तो जिन बहनों के साथ में कोई अत्याचार होता है वो भी कोई ना कोई भाई ही करता है, चाहे वो सगा भाई हो, चाहे वो सौतेला भाई हो, चाहे वो देश का भाई हो, चाहे राष्ट्र का भाई हो, चाहे भाषा का भाई हो, चाहे स्टेट का भाई हो, पर वो भाई ही होता है कोई ना कोई। इसलिए भैया दूज कहीं भी रक्षा का या खाना खाने का सिस्टम नहीं बनता।
और रक्षाबंधन का तो मैंने पहले आपको बताया हुआ है कि वो जो सूत थे भगवान बुद्ध के, उनकी रक्षा का जो बंधन हुआ है, तभी से ये आरंभ हुई है परंपरा। वहाँ भी कोई बहन और भाई की रक्षा नहीं होती, क्योंकि भारत के अंदर पुराने समय में बहन और भाई दोनों बराबर माने जाते थे। ऐसा नहीं था कि बहन को कमज़ोर माना जाता हो और भाई को ताकतवर, बल्कि कुछ केसों के अंदर तो जो बहनें होती थीं और जो माताएं होती हैं, कुल माताएं, वो ज़्यादा पावरफुल और ज़्यादा तगड़ी मानी जाती हैं। और ईस्टर्न स्टेट के अंदर मेघालय में आज भी ऐसा होता है कुछ केसों में। तो पहले दोनों बराबर होते थे, इसलिए पुराने समय में बहन की रक्षा का या भाई की रक्षा का कोई फेस्टिवल, कोई कार्यक्रम कहीं दूर दूर तक मिलता नहीं, क्योंकि ना बहन कमज़ोर थी और ना ही भाई कमज़ोर थे और दोनों बराबर माने जाते थे। ये फेस्टिवल जिसने भी बनाए, क्यों बनाए, पर इसका एक नुकसान ये है कि जो भारत की महिला है वो अपने आप को मन से कमज़ोर मान लेती हैं। वो ये मान लेती हैं कि हम अपनी रक्षा खुद नहीं कर पाएंगे, इसलिए साल में दो बार वो प्रॉमिस लेती हैं अपने भाई से कि तुम रक्षा करना, और साल दर साल वो और ज़्यादा कमज़ोर होती चली जाती हैं, क्योंकि उनको लगता है कि जब भी कुछ बात होगी तो भाई हमारी रक्षा करेगा। भारत की जितनी फिल्में होती हैं उन फिल्मों में महिलाओं को कमज़ोर करके दिखाया जाता है। हीरो आता है, विलेन आता है, विलेन हीरोइन को छेड़ता है, जो एक महिला होती है, फिर हीरो में और हीरोइन में झगड़ा होता है, पर हीरोइन बस खड़े होकर दूर से देखती रहती है, वो लड़ाई में हिस्सेदारी नहीं करती। यानी उसके मन को ऐसा बांधा हुआ है पिक्चरों के अंदर भी कि महिला पे कुछ भी होता रहे महिला प्रतिरोध नहीं करती। जैसे हिरन के, जब हिरन की गर्दन शेर के जबड़े में फंस जाती है तो वो प्रतिरोध करना छोड़ देता है कि हम तो कमज़ोर ही हैं और ख़त्म होने के लिए, मरने के लिए हैं। वैसे ही सारे ड्रामों में, सारी फिल्मों में, सारी कथाओं में, सारी कहानियों में भारत की नारियों को कमज़ोर करके और लगातार कमज़ोर करके दिखाया जाता है और उनको कमज़ोर किया जा रहा है। अगर बहन की रक्षा करने के लिए भाई है तो बुआ की रक्षा कौन करेगा, तो दादी की रक्षा कौन करेगा, तो पत्नी की रक्षा कौन करेगा, तो छोटे बच्चे की रक्षा कौन करेगा, तो बूढ़े की रक्षा कौन करेगा, तो बीमार की रक्षा कौन करेगा। अगर भाई इतना सबल है तो बाकी लोगों की रक्षा करने के लिए सिस्टम कहाँ है? आपको दूर दूर तक भी भारतीय सिस्टम में इन लोगों की रक्षा के लिए कोई सिस्टम मिलेगा नहीं। इसलिए ये फेक कहानियां हैं, झूठी कहानी है, और औरत को लगातार ये प्रदर्शित करने की, उसके मन मस्तिष्क में ये बात डालने की कि तुम कमज़ोर हो, अगर कहीं कोई बात आ जाए तो तुम कुछ मत करना, हम ही तुम्हारी रक्षा करेंगे, हम तुम्हारी रक्षा करें और तुम्हें बचा लें तो बच जाना, वरना मर जाना। ये लगातार लगातार उनके माइंड में पेनिट्रेट किया जाता है, उनके माइंड में ये प्लेस किया जाता है।
तो भैया दूज है क्या? दरअसल पाली के अंदर एक शब्द मिलता है जिसको बोलते हैं भय दस्सावी। भय दस्सावी या भय दस्सु या दसयु। भय दस्सावी का मतलब है भय को देखता है। भय दस्सु का मतलब है जो भय को देखना शुरू करता है या देख चुका है या देख रहा है, उसको बोलते हैं भय दस्सु, भय दस्सावी। तो भय जो अंदर शरीर के अंदर है किसी व्यक्ति के, चाहे वो महिला है, चाहे पुरुष है, चाहे बूढ़ा है या बच्चा है, जो भी है, उसको दिखा कौन रहा है और वो देखता कैसे है, ये है कमाल की बात, ये है चमत्कार की बात। अगर हम जहाँ पर ये सिस्टम बना या चला मगध में जाते हैं और हम देखते हैं कि बुद्ध आए हैं, धम्म का प्रकाश फैला रहे हैं और आज बुद्ध को आए हुए दूसरा दिन है, यानी कि उन्होंने धम्म का प्रकाश फैलाया, उसके बाद फिर अगला दिन आया, अगले दिन के अंदर जिसमें बुद्ध की मान्यता बढ़ी और फिर उससे अगला दिन है यानी दूसरा दिन, तो वो सिखा रहे हैं vipassana साधना के थ्रू कि शरीर में भय कैसे आता है और उसको कैसे देखते हैं। ये बात वो लोग जो vipassana साधना करते हैं वो सब जानते हैं। vipassana साधक अपने शरीर के अंदर आए हुए भय को भी देखता है, चिंता को भी देखता है, दुख को भी देखता है, सुख को भी देखता है, जितनी भी भावनाएं हैं उन सारी भावनाओं को देखता है। उसको बोलते हैं भय दस्सु या भय दस्सावी। तो दूसरे दिन भय देखना सीखता है, इसलिए भय दस्सु या भय दूज करके नाम बदला गया और भय करके दिखाया गया। पाली के अंदर भैया शब्द नहीं मिलता, पुराने शब्दों में, पुरानी भाषा में भैया शब्द ही नहीं है। अगर पाली में भैया शब्द नहीं है तो पहले पाली का संस्कार किया है, संस्कारित किया है, और भैया कैसे ब्रदर बना दिया ये समझ में नहीं आता, क्योंकि ब्रदर या भैया को जो भैया बोला गया है वो पाली में दूर दूर तक भी शब्द है नहीं, तो कैसे बनाया है? जो भय से शब्द मिलते हैं वो अलग सब शब्द मिलते हैं जो पारिवारिक शब्द हैं हमारे, पर दो मात्रा का भय वाला शब्द भैया शब्द हमारे यहाँ नहीं है। इसका मतलब पहले संस्कारित किया है, उसके बाद में ये फेस्टिवल रचा गया या इसको मोड़ा गया या इसको बदला गया, और इसको भय देखने की बजाय महिलाओं के अंदर भय को और बढ़ाने का कार्यक्रम किया गया, यानी इसको अर्थ से अनर्थ में बदला गया, उल्टा किया गया। इसलिए ये जो फेस्टिवल चल रहा है ये उसी फेस्टिवल की सीरीज है, उसी उत्सव की सीरीज है जो बुद्ध के आने से, बुद्ध के प्रकाश फैलाने से और प्रकाश के द्वारा, साधना के द्वारा भय दिखाने से, और ये लगातार चलेगा। द्वितीया, फिर तृतीया, फिर चतुर्थी, फिर पंचमी और छठ पे जाके समाप्त होगा, जब भिक्खु संघ या जो लोग सिखाते हैं उनको आप कुछ देंगे और वो पूरी महिलाओं को सबको पारंगत करके जाएंगे। ये पूरी सीरीज है और उसके बाद में फिर आगे कहानी और भी चलती रहती है। तो यहाँ जो भय दूज है या जो भैया दूज है इसका पाली में पुराने समय में, बुद्ध से पहले, बुद्ध के बाद में कहीं दूर दूर तक भी कोई भी चिन्ह नहीं मिलता है, पर भय भयदस्सावी और भय दस्सु ये शब्द मिलते हैं। इसलिए जो लोग साधना करते हैं, vipassana करते हैं, वो समझ सकते हैं। बाकी जितने लोग हैं जो vipassana साधना नहीं करते हैं <coughs> उनको जब तक vipassana साधना नहीं करेंगे वो भय दस्सु या भय दस्सावी नहीं बन सकते। थोड़े बहुत बन जाते हैं पर परफेक्ट नहीं बन सकते। थोड़ा बहुत डर दिखाई देता है, भय दिखाई देता है, पर कैसे आता है, कैसे जाता है, ये टेक्निक vipassana से ही आती है। इतना ही जो भय दस्सावी या भय दस्सु या जिसको आज भय दूज या भैया दूज बोलते हैं उसके बारे में है। अगर मेरे वक्तव्य से, मेरी बात से कोई आहत हुआ हो, किसी को परेशानी हुई हो, तो मैं संघ से और उससे माफ़ी मांगता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि। जय भीम, नमो बुद्धाय, जय बिरसा, जय पेरियार।